नमस्कार, जय हिंद। आप देख रहे हैं STUDY Bharat यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है AMAN VOHRA. तो इस video में हम डिस्कस करेंगे कि N T A U G C NET का जो result है वो कब आने वाला है। वो आने वाला है दो दिनों के अंदर। आप देखिए कि फाइनल आंसर की जो आ चुकी है, तो अब बारी है result की, जिसका सभी को इंतज़ार है कि कब आएगा। तो देखिए सिंपल सी बात ये है कि दो दिन में यहाँ पे क्यों कह रहा हूँ, तो आप सिंपल सा इसका लॉजिक समझिए। तो देखिए आप सोचेंगे कि मैं दो दिन यहाँ पे क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि देखिए दो दिन बताने का ये मतलब है कि आप देखेंगे जब पिछली बार जो फाइनल आंसर कीज़ आया था, जिस दिन फाइनल आंसर कीज़ आया था उस दिन देखिए ये आया था तकरीबन चार बजे के आसपास। तो रात को नौ, आठ, नौ, आठ या नौ बजे के आसपास result आ गया था। इनकी लगभग कुछ ही घंटे बाद इसका result आ चुका था। तो देखिए सबसे पहले ये बात होती है कि जो फाइनल आंसर कीज़ तैयार की जाती है उसको तैयार करने का मतलब ये है कि यूजीसी ने, एनटीए यूजीसी ने आपका जो result है वो भी प्रिपेयर कर लिया है, बस उसको पोस्ट करने की देरी है। सो, यहाँ पे देखिए सिंपल सी बात यह है कि अगर यहाँ पे फाइनल आंसर कीज़ अब आज आ चुका है तो दो दिन के अंदर अंदर आपका result आ जाएगा। वो आज आ सकता है, वो कल आ सकता है, दो तारीख तक आ जाएगा या दो दिन के अंदर अंदर ये आ जाएगा। सो आप अब वेट करिए अपने result के लिए, ये दो दिन में आने वाला है। अगर आपको ये लगता है कि आप चेक कर सकते हैं, देखिए कि पिछली बार फाइनल आंसर कीज़ कब आया था, तो उसी दिन result आया था, आप उसे चेक भी कर सकते हैं। आपका पूरा information N T A U G C NET की वेबसाइट पे मिल जाएगा। तो तैयार हो जाइए अपने result के लिए। तो अगर आपका result जैसे भी रहेगा, अगर आपका result अच्छा है, बुरा है, जैसे भी है, अगर मान लीजिए आपका क्वालिफाई हो जाता है तो आपको बहुत बढ़िया हो जाएगा। अगर नहीं होता तो आप 2021 यानी कि 2021 के लिए फिर से प्रेपरेशन करिए, जिसमें आपका जो result है वो बहुत अच्छा हो जाएगा। सो, ये थी आज की इन्फॉर्मेशन। अगर आपको video अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर करना मत। सब्सक्राइब करिए हमारा नया YouTube channel study Bharat 2.0, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। यहाँ पे आपको PAPER 1 और पेपर 2 हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में डेली प्रैक्टिस सेट video मिलेगा बिल्कुल फ्री में, according to new syllabus UGC NET के लिए। अगर आप बिल्कुल फ्री में तैयारी करना चाहते हैं, अगर आप ज़बरदस्त MCQs करना चाहते हैं PAPER 1 पेपर 2 के लिए, तो अभी सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन जरूर दबाइए। और आपको video अच्छा लगा है तो आप STUDY BHARAT चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए, क्योंकि यहाँ पे मैं PAPER 1 बिल्कुल फ्री में स्टार्ट करने वाला हूँ, तो video मिस नहीं करने के लिए अभी सब्सक्राइब करिए। So wish you all the best, take care, जय हिंद, जय भारत।